उत्तरा खंड में कई जगों पर भुकम के जटके मैसूस किये गए हैं। लोगों में देशत का माहौल, घरों से बाहर निकले लोग, करीब बात सेकेंड टक ये जटके मैसूस किये गए। की भी जानकारी हम आपको देंगे लेकिन एक साथ साड़े आठ बजे के करीब पांच सेकंड के लिए लोगों ने भुकम के जटकों को महसूस किया तो देखे उत्तरकाशी में महसूस किये गए भुकम के जटकी की बात करें तो सुबह आठ बज के 33 मिनट पर ये जटके महसूस किये गए जबरदस भुकम के बाद लोग अपने घरों से बाहर निकले और इतने पांच सेकंड के करीब लोगों को लगा कि कुछ भी हो सकता है अन्हो नी हो सकती है इसे देखके लोगों ने अपने घरों से बाहर निकल करके सुरक्षित महसूस किया लेकिन अभी भी देशत का महाल सारे 8 बजे के करीब 5 सेकंड के लिए ने धरती को हिलता महसूस किया जपरदस्थ भुकम के जटके महसूस हुए लोग घरों से बाहर निकल गए और अपनी जान को सुरक्षित रखने के लिए घरों से बाहर निकल करके चैन की सास ली बावजूद इसके 5 सेकंड तक पहाड पर भुकम के जटके महसूस किये गए तीन लोकेशन है जहां ये जटके महसूस किये गए 8 बच के 33 मिनिट का वक्त बताय जा रहा है जब लोगों ने महसूस किया ये तस्वीरे आप देखे लोगों के घरों में लगे फैन और LED लाइट्स लोगों ने बंद फैन को भी जब देखा कि ये शेक कर रहा है LED लाइट्स को भी लोगों ने हिलता हुआ देखा तब उन्हें अइसास हुआ कि धर्ती काप रही है और पटापट घरों से बाहर का रुक किया पाथ सेकेंड तक काफी होता है पाथ सेकेंड महसूस करने के लिए क्योंकि आसपास की चीजों से लगाए लोगों ने खुद महसूस किया कि भुकम आ रहा है ऐसे में लोग घरों से बाहर निकले तुरंट डर का माहौल बना रहा और उसी की तस्वीरें हैं देखे भुकम के जटकों वाली सुबह हुई है आज आज के दिन वड़कोट यमुना घाटी में भुकम के जटके महसूस किये गए है आठ बच के 34 मिनट पर ये जटके महसूस किये गए तकरिफर 5 सेकंड तक लोगों ने जटके महसूस किये है भुकम के बाद दर का माहौल लोग घरों से बाहर निकले क्योंकि 5 सेकंड तक धरती हिलती रही लोगों ने अपने आसपास की चीजों को हिलते हुए देखा श्रेक करते हुए देखा तब उनके समझ में आए कि भुकम के जटके हैं ये और जान बचाने के लिए लोग पटाफट घरों से बाहर निकलते नजर आए मसूरी में भी भुकम के जटके मैसूस किये गये हैं लोगों के भीतर दहशत का माहौल है क्योंकि जब तक कि वो श्योर ना हो जाएं कि आने वाले वक्त में भी कहीं और जटके तो नहीं आएंगे किस तीवरता के जटके आएंगी ये तमाम सवाल होते है खास कर पहाडी परद्रिश्य में तो लोगों के भीतर डर और रहता है हुकम के चटके महसूस किये गए हैं मसूरी में भी उत्तरकाशी में इस वक्त या महौल है ये ज्यान नहीं और देखने के लिए रुक करते हैं कर दिख्बीर बिष्ट का दिख्बीर जरा दिखाईए और बताईए क्या लोग घरों के भीतर वापसी वापसी कर रहे हैं या उन्हें अभी भी डर है आज सुभए आड़ बजकर चौटिस मिड़ पर जवादस भूकम आया और लोग अपने घरों से भार निकले हैं और भार निकलने बाद दैसत का माहौन हो गया था और आज तो प्रकाशी माना जाता है और इसके पहले भी कई वार भूकम के जिस्ते मैसिज किये गए है और इसका जो भूकम आया है इसका जो केंदर बिंदू माना जे है जो तेरी में है और तेरी चिनेली सौर से 35 किलमेटर आगे यहाँ इसका केंदर बिंदू लम्टिस माना गया है तो पही निकली जो भूकम है भूकम जो पहाड़ी चितरों में जो काफी तीज तीजर मातर म आज जो भूकंप आया है उसमें काफी लोग दैसेत में यह थे और लोग घरों से भाग रहते हैं बिलकुल दिग्वीर और देखा जा सकता है लेकिन अभी क्या लोग मैसूस कर रहे हैं अब वापस जा चुके हैं सुरक्षित मैसूस कर रहे हैं या फिर अभी भी इंतजार क् कि एक दो घंटे तक लोगों को दर्चा बना रहता है। में बड़ी मात्रा में भुकम पाया था जिसे काफी तरास्ती हुई थी बिल्कुल दिवीर तो आप नजर बना करके रखेगा शुक्रिया अभी जो जानकारी आपने दी तो यहां लोगों के बीच डर का माहौल है क्योंकि ऐसे पहले भी भुकम पा चुका है और ऐसे में लोगों को डर सा बना रहता है फिलाल आज की सुबह भुकम से हिली हुई जहां उतरकाशी के लोगों के लिए एक बार फिर से पुरानी यादों को ताजा न कर दे इसके मद्दे नजर ये बताया जा रहा है कि लोग घरों से बाहर निकले काफी देर तक इंतजार किया कि जटकों के बाद कोई और जटका तो ना आए ऐसे में उतराखंड में तीन लोकेशन है जहां पर पाथ सिकेंट के लिए ये जटके मैसूस किये गए तो देखिए तीन जगों पर भुकम के जटके मैसूस किये गए और लोगों के भीतर डर का महौल है A.B.P. गंगा, खबर आपकी, जबाँ आपकी